नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त vivek gogna। आज के वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं कि April महीने में होने वाले देवगुरु बृहस्पति के राशि परिवर्तन से तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों को क्या शुभ या अशुभ परिणाम जो है मिल सकते हैं। मेष राशि से लेकर कन्या राशि तक की चर्चा के वीडियो हम पहले अपलोड कर चुके हैं और उन वीडियो के लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। गुरु बृहस्पति, जिन्हें देवताओं का गुरु कहा जाता है, vedic astrology में सबसे शुभ दृष्टि वाला ग्रह है। 22 April 2023 को सुबह तीन बजकर तैंतीस मिनट पर अपनी सब राशि मीन से निकलकर अपने मित्र मंगल की मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। जब गुरु देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में प्रवेश करेंगे उस समय वह अस्त अवस्था में होंगे, क्योंकि 28 मार्च से बृहस्पति मीन राशि में अस्त अवस्था में आ जाएंगे और फिर 27 April सुबह दो बजकर सात मिनट तक अस्त अवस्था में रहेंगे। जब बृहस्पति का गोचर मंगल राशि में होगा तो वहां पहले से ही राहु के विराजमान रहने से गुरु चंडाल दोष का प्रभाव भी दिखाई देगा और इस चंडाल दोष के ऊपर शनि की दृष्टि भी रहेगी दोस्तों। और सबसे बड़ी बात, April में सूर्य भी राहु शनि के लपेटे में आ चुका होगा। 4 सितंबर को शाम चार बज के अठावन मिनट पर देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में आ जाएंगे और साल के अंतिम दिन यानी कि 31 दिसंबर 2023 को सुबह सात बज के आठ मिनट पर वक्री अवस्था से बाहर आएंगे। मेष राशि, मेष राशि में दोस्तों सवा दो नक्षत्र पड़ते हैं, अश्विनी, भरणी और कृतिका। अश्विनी के स्वामी, जो स्वामी है अश्विनी नक्षत्र के वो केतु हैं, भरणी के शुक्र हैं और कृतिका के सूर्य। यानी कि मेष राशि में गोचर करते हुए देवगुरु बृहस्पति सबसे पहले यानी कि मेष राशि में प्रवेश करते ही केतु के नक्षत्र की यात्रा पर निकल जाएंगे और उस यात्रा को कंप्लीट करने के बाद वो शुक्र के नक्षत्र की यात्रा जो है भरणी की उसकी करेंगे और उसको कंप्लीट करने के बाद वो आखिर में सूर्य के नक्षत्र की यात्रा पर चले जाएंगे। vedic astrology के अनुसार देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है दोस्तों, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि अमृत के समान है। ये जिन भावों पर अपनी दृष्टि डालते हैं उनकी वृद्धि करते हैं। वैसे भी ये एक वृद्धि कारक ग्रह है। इस प्रकार बृहस्पति का मेष राशि में गोचर जो है सभी लग्न राशियों में जन्मे लोगों पर अलग अलग रूप से प्रभाव दिखाएगा। तो आइए इस चर्चा में जानते हैं कि जो तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों को April से गुरु के राशि परिवर्तन से क्या शुभ या अशुभ परिणाम जो है मिल सकते हैं। यहां एक बात हम कहना चाहेंगे, हमारी ये पूरी की पूरी चर्चा दोस्तों लग्न राशि के ऊपर आधारित है, ना कि चंद्र राशि के ऊपर। इसी के साथ आप सब दोस्तों से हम ये भी कहना चाहेंगे, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो vedic astrology से रिलेटेड हो या फिर KP या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी का केस स्टडी जो समय समय पर आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा। और इसी के साथ यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस WhatsApp नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं। फीस दोस्तों एप्लीकेबल रहेगी।
तो चलिए सबसे पहले तो बात करेंगे तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति जो है थर्ड हिम्मत, साहस, प्रयास, छोटी यात्राएं, छोटे भाई बहन आदि के भाव और सिक्स्थ रोग, कर्ज, शत्रु, नौकरी, वाद विवाद आदि के भाव के स्वामी होकर सेवंथ जीवन साथी और व्यापार आदि के भाव में प्रवेश करने से यह गोचर आपके जीवन में बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि ये आपके जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आएगा। दोस्तों, आप यदि किसी व्यापार से जुड़े हैं तो आपका व्यापार बढ़ेगा, लेकिन उससे पहले आपको कोई चोट खानी पड़ सकती है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि यदि आप किसी व्यापार में हैं तो अप्रैल से अगस्त के बीच गुरु चंडाल दोष अन्य ग्रहों के प्रभाव से व्यापार में कोई बड़ी समस्या का आपको सामना करना पड़ सकता है, जिससे व्यापार को लेकर काफी आप परेशान हो सकते हैं। अगस्त के बाद समस्याएं बदलने लगेंगी और आपका व्यापार बढ़ता चला जाएगा। शादीशुदा जीवन में भी सितंबर के बाद से अच्छे समय की आहट होगी और आप अपने जीवन साथी से नजदीकियां अनुभव करेंगे। आपके निर्णय लेने की क्षमता सुधरेगी, लेकिन उससे पहले का समय बेहद चुनौतीपूर्ण रहेगा, इसलिए आपको धैर्य के साथ आगे बढ़ना होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार सितंबर से दिसंबर के बीच देखने को मिलेगा। इसके अतिरिक्त छोटी दूरी की यात्राएं आपका मनोबल बढ़ाने वाली रहेंगी। कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों का सहयोग आपको आपके काम में आगे बढ़ने का मौका देगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि वालों के। दोस्तों, वृश्चिक राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति जो है सेकंड परिवार, धन भाव और फिफ्थ संतान, कला, मनोरंजन, क्रिएटिविटी और स्टॉक मार्केट आदि के भाव के स्वामी होकर सिक्स भाव जो कि रोग का, कर्ज का, शत्रु, नौकरी, वाद विवाद आदि के भाव में प्रवेश करने से ज्यादा अनुकूल नहीं कहा जा सकता देवगुरु बृहस्पति का गोचर वृश्चिक राशि के जातकों के लिए। फिर भी कुछ ना कुछ अच्छे परिणाम आपको अवश्य मिलेंगे। हालांकि आपको अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ज्यादा सचेत रहना होगा। सिक्स्थ भाव में देवगुरु बृहस्पति जब गोचर करेंगे तो उस समय सूर्य और राहु भी सिक्स्थ भाव में होंगे और इन पर शनि की दृष्टि भी रहेगी, जिसकी वजह से लीवर से संबंधित कोई समस्या सामने आ सकती है। यदि आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो यह किसी बड़ी समस्या का रूप धारण कर सकती है, जिसके लिए आपको हॉस्पिटल के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। आर्थिक रूप से गुरु का यह गोचर उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आपके खर्चे ज्यादा होंगे, हेल्थ को लेकर भी खर्च होंगे। संघर्ष करने से आपको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। सितंबर के बाद से धीरे धीरे स्थितियां आपकी तरफ मुड़ती हुई नजर आएंगी। नवंबर दिसंबर में कैरियर में थोड़ा सा अच्छा समय देखने को मिलेगा। व्यापार को लेकर बहुत ज्यादा खर्च होंगे। विदेश यात्रा या लंबी दूरी की यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है। इस दौरान संतान से संबंधित कोई सुखद समाचार भी आपको मिल सकता है। बात करेंगे आखिर में धनु राशि के जातकों के बारे में। धनु राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति लग्नेश बनते हैं और फोर्थ सुख भाव के स्वामी होकर फिफ्थ भाव जो कि संतान, कला, मनोरंजन, क्रिएटिविटी और स्टॉक मार्केट आदि के भाव में प्रवेश करने पर आपके लिए भी मिले जुले परिणाम लेकर आएगा, क्योंकि जब यह गोचर होगा तो एक प्रकार से पितर दोष का निर्माण भी होगा दोस्तों फिफ्थ भाव में।
यदि आपकी कुंडली में पहले से पितर दोष विद्यमान है तो इस दौरान उस पितर दोष की समस्याएं जो है आपके सामने आ सकती हैं। आपको अपनी संतान को लेकर चिंता भी हो सकती है। गोचर के शुरुआत में नौकरी में बदलाव की संभावना भी बन रही है। आर्थिक समस्याएं धीरे धीरे दूर होंगी। आपके पास धन प्राप्ति के मार्ग सुलभ होते चले जाएंगे, लेकिन पारिवारिक जीवन में कमी देखने को मिलेगी। प्रेम संबंधों के लिए गुरु का यह गोचर अनुकूल नहीं रहेगा। झगड़े होने और रिश्ते में बिखराव की स्थिति भी हो सकती है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपका स्टडी में मन नहीं लगेगा और पढ़ाई पर ध्यान नहीं रहने से शिक्षा संबंधी समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। लेकिन एक अच्छी बात यह होगी कि आपको भाग्य का सहयोग मिलेगा, जिससे बिगड़ते हुए काम बनने लगेंगे और आपका मनोबल भी जो है धीरे धीरे ऊंचा होता चले जाएगा। आपको अपने कुल देवी देवता की पूजा करने से प्रबल लाभ के योग बनेंगे। यदि आप धार्मिक मार्ग अपनाएंगे तो बहुत फायदा होगा और आपकी समस्याएं खुद ब खुद जो है दूर होती चली जाएंगी। दोस्तों तो दोस्तों ये थी जानकारी तुला, वृश्चिक और धनी राशि के जो जातक हैं उनके लिए देवगुरु बृहस्पति क्या शुभ या अशुभ परिणाम लेकर आ रहे हैं। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां रख सकते हैं। और जल्दी मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।